कोई औरत कोई भावी अगर आपके साथ सूना चाहे आपके साथ रिलेशन बनाना चाहे तो आपको यह इसारी जरूर देगी आपको देखेगी और अपने होट खोई लाएगी आपके सामने आपको उत्तिजित करने वाले कपड़े पहंड के आएगी आपको बार बार होता है मजाग हसी का रिष्टा होता है बड़ डबल मीनिंग में आपके साथ मजाग करेगी कोई शादी शुदा और अगर आपको यह इशारे देना तो इसे निराश मत करना उसे सीधा बिस्तर पर लेके चले जाना बिचारी के पती शायद कोई काम कर नहीं आप इसको जो ऐसे तरीके के ही थमनील के साथ वीडियो अप्रोड कर रही है सदियों से मैं अपने लैप्रोप में काम कर रही थी और अचानक मेरे पास एक नोटिफेकेशन आया नोटिफेकेशन पैनल में कुछ ऐसा ही लिखा हुआता जैसा आप इस थमनील में देख सकते हो मुझे बड़ा एकसाइटमेंट हुआ कि भई भावी तो मैं भी हूँ पट ऐसा क्या इशारे देती हैं भाविया जो मुझे नहीं पता मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद जो मेरे सामने पेज ओपन हुआ उस पेज को खुलते देखते समझते ही कब घंटे दो घंटे बीद मुझे समझ में नहीं आया और बड़ी अजीब बात है कि ऐसे विडियो पे लाखो मिलियंज वियूज है बात अजीब नहीं है अजीब बात तो तब होगी जब मैं आपको बात की बाते बताओंगी किसी थामनेल में ये कहा गया है कि अगर भावी आपको इशारे देती है तो समझ लो कि आप सेट हो अगर भावी आपको ऐसे इशारे देती है तो समझ लो कि वो खुश नहीं है वो आप से अपना रिष्टा तैय करना चाहती है आप समझे सकते हो कि बहुत सारे ऐसे वटका इस्तमाल करगे कि भावियां अगर आपके साथ हम बिस्तर होना चाहती ह तो वो आपको कुछ ऐसे ही इशारे वगारे देती है और ऐसे जो वीडियोस है जो कि पॉपुलर है ऐसे वीडियोस के फॉर्मेट जो है वो भी बड़ी अजीब है अगर आप भी ऐसे वीवर्स के लिस्ट में सामिल हो तो आप जानते हो नॉर्मली हम जो यूटुबर्स वीडियो बनाते हैं हम कैमेरा रखते हैं सामने बैठते हैं आवाज भी हमारी होती है चेहरा भी हमारा होता है और हम कोशिश करते हैं कि जो भी वीडियो हम डालते हैं अप्लोड करते हैं उसमें कोई ना कोई सच्चाई हो कोई ना कोई चीजों के लिए तलाश रहा हो और उसने ही ऐसे वीडियोस आपके लिए अपलोड करी हो या फिर खुद बहुत ज़्यादा माहिर है इस चीजों में और साथी साथ ग्राफिक्स जो यूज करते हैं वो कोई ऐसे एच्टी वीडियोस उठाए गए हैं जो कि यूटूब के लिए फुरी में मिलते हैं वो बार बार रिपीट होती रहती है और वो और चलता रहता है थंबनेल में जो दिखा जाता है वो है ट्रडिशनल इंडियन कोई लेडी कोई औरत जिसका चेहरा किसी के होड बहार निकले नहीं है एक तो घंटे ऐसे वीडियोस में बिताने के बाद भी पांच मिनुट बे मुझे ऐसी कोई चीज नहीं मिली जो सचमुच फाइदे की चीज हो और जो चीजे ऐसे वीडियोस में बताई गई है वो कोई भावियों के लिए नहीं बताई गई वो ऐसे औरतों के शारे देना लडकियों का नहीं लड़के भी करते हैं ब्लाउस के बटन सब लड़कियों के नहीं खुले रहते लड़के भी अपने शटका बटन खोल के चलती है रस्ते पे और इसमें जो टोट के बताएंगे हैं जो तरीके या फिर जो अनोखे तरीके बताएंगे वह कोई तरीका है ही नहीं क्योंकि ऐसे तरीक के शायद कोई भावी मा पर आजमाया ही नहीं जा सकता अरी भाई लड़कियां या फिर भावियां कोई सरकस में मिलने वाला जानवन नहीं है या फिर रस्ते पे मिलने वाला कोई कुटा नहीं है जिसको अपने काबू में करने के लिए आप कोई ट्रेनिंग दे रहे हो या फिर ऐसा कोई कोर्स कर रहे हो यह जो प्यार महबबत की चीज़े हैं चाहिए आप भावी के साथ ही कर रहे हो या फिर किसी औरत के साथ या फिर किसी लड़की के साथ किसी के साथ भी अगर आप प्यार के रिष्ट में पढ़ते हो तो ये प्यार व्यार कुछ अलगी चीज़े होती है इसके लिए आपको ट्रेइनिंग की जरुरत नहीं होती है कुछ ऐसे टोटके होते हैं जो शायद इस्तमाल हो पट वो जैंटल और जैनुवीन होना चाहिए आख मार के होट काट के या फिर ऐसे कोई इशारा के वो हुम्बिस तर होना चाहिए तो आपको ऐसे इशारे देगी वो कोई इंसान किसी प्यार में नहीं दे सकता भाई वो ही और या फिर वो ही लड़की आखरी नहीं है आप मूव ओन कर लो और लास्ट बड नॉट दालेस्ट मैं क्यों ये वीडियो बनाई इसलिए बनाई कि लड़कों के दिमाग में जो लाखो करोडों लोग ऐसे वीडियो को देख रहे हैं उनके दिमाग में ये गलत फैमिया बैट रही है बई कि कोई औरत अगर आपको देखके होट हिलाती है आपको देखके दात कारती है या फिर आपको देखके आख मारती है तो वो शायद आप से पट चुकी हो या फिर वो हम बिस्तर होना चाहें बट सारे के सारे ऐसे लिस्ट में नहीं है क्योंकि हम भी भाई किसी ना किसी की भावी ही तो है सब लोग सारे भावियों के लिए गलत फ्यामिया ना पाले Thank you